दोस्तों, आप लोगों के कई सारे कमेंट आ रहे हैं कि हमें यह बताएं कि प्रोसेसर का जो नंबर होता है हम कैसे पहचानें कि वो किस जनरेशन का है। इस पर चूंकि मैंने बहुत पहले वीडियो बना रखा है तो शायद वो वीडियो बहुत पीछे हो गई होगी, लोग उसको नहीं देख पा रहे होंगे, तो मुझे लगा कि ये समझा देना ज्यादा जरूरी है आज के डेट में, ताकि आप लोग ये समझ पाए प्रोसेसर के नंबर को देख करके कि ये प्रोसेसर किस जनरेशन का है। और उसके साथ में ही जो नंबर के बाद जो अल्फाबेट जो कोड होता है, यानी कि के या F या फिर KF किसी पर लिखा रहता है, U H या फिर HS, जो ये अल्फाबेट लिखे रहते हैं नंबर्स के बाद, इनका क्या मतलब है, इन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर जानेंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग नंबर्स को देखते ही समझ जाएंगे कि एक्चुअली इस प्रोसेसर के अंदर क्या है, किस जनरेशन का है और इसके अंदर क्या खास बात है। इन सबको हम इस वीडियो के अंदर समझेंगे डिटेल्स में। तो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें, ताकि हमारी सारी नई वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि इस तरह की बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियो में लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। और दोस्तों, आप लोगों के कमेंट के माध्यम से, लाइक के माध्यम से बहुत सारा प्यार मिल रहा है, जिसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखें, हम एक से एक वीडियो आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। तो आइए दोस्तों, हम समझते हैं सबसे पहले कि नंबर के माध्यम से हम कैसे जानेंगे कि ये प्रोसेसर किस जनरेशन का है। तो जैसे आपको स्क्रीन पर कुछ नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे, I nine twelve nine hundred K, I five twelve four hundred F, I five twelve six hundred K F, I nine, I three ten one hundred F, I five eleven four hundred F, I five ninety four hundred F और आई फाइव थ्री फोर सेवन जीरो। इस तरीके से बहुत सारे आपको नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, जो कि सभी नंबर के बाद में जो है आपको कोई ना कोई एक अल्फाबेट लगा हुआ है, और बिना अल्फाबेट लगे हुए भी आते हैं। वो जो है बिल्कुल भी नॉर्मल प्रोसेसर होते हैं, यानी उसके अंदर जो है क्या होता है उस पर भी हम अभी बात कर लेंगे, पहले हम इसको समझ लेते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि जनरेशन को कैसे समझेंगे, यानी कि I five, I three, I seven, I nine, इसको आप छोड़ दें, ये तो एक अलग चीज हो गई। अगर इसके बारे में भी जानना है तो प्लीज कमेंट कीजिए, हम इसके बारे में भी बात करेंगे। हम इस वीडियो के अंदर हम जो है नंबर और अल्फाबेट, यानी आई फाइव, I three के बाद जो नंबर है उसके बारे में और जो अल्फाबेट है उसके बारे में समझेंगे। तो जो आगे जो नंबर्स हैं उस नंबर्स के अंदर अगर फाइव डिजिट है तो उसके पहले जो दो नंबर है, जो दो अंक है, वो उसके जनरेशन को दर्शाता है। और अगर उसके अंदर फोर नंबर का कोई भी अगर प्रोसेसर है तो जो पहला एक अंक है, जो एक नंबर है, वो उसके जनरेशन को दिखाता है और बाकी के जो नंबर्स हैं उसके नंबर्स होते हैं। जैसे यहीं पर I nine twelve nine hundred K की अगर हम बात करें तो ट्वेल्व जो है उसका जनरेशन है और नाइन हंड्रेड उसका नंबर है, और के जो है उस प्रोसेसर के अंदर क्या खास बात है उसको दर्शाता है, उसके बारे में भी हम अभी समझेंगे। बाकी वहीं पर आप देख सकते हैं आई थ्री का टेन वन हंड्रेड F है, इसका मतलब ये हो गया कि ये आई थ्री का टेंथ जनरेशन का प्रोसेसर है और F है उसका, उसके अंदर क्या खास बात है उसके बारे में भी हम अभी समझेंगे। उसके बाद आई फाइव का इलेवेंथ जनरेशन है, इलेवन फोर हंड्रेड F, ये इलेवेंथ जनरेशन का है और 400 इसका नंबर है। इसी के अंदर 600 अगर आ जाए तो आप ये जान करके चले कि इलेवेंथ जनरेशन में 400 से बड़ा 600 वाला है, उससे ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देगा। इस तरीके से आपको मान करके चलना पड़ेगा। ये ऐसे ही इसके जनरेशन आते हैं आगे चल करके। आई फाइव का जैसे 9400 है, आप देख सकते हैं F, इसके अंदर चूंकि चार अंक मिल रहा है तो जो 9 है वो इसके जनरेशन को दर्शा रहा है, यानी कि ये नाइन्थ जनरेशन का ये प्रोसेसर है। उसके बाद आई फाइव का चौंतीस सत्तर है, इसके अंदर फर्स्ट जो है वो थ्री है, यानी कि ये थर्ड जनरेशन का ये प्रोसेसर है। इस तरीके से मैं उम्मीद करता हूं कि आपको जनरेशन समझ में आ गया होगा कि हम कैसे समझेंगे कि आई फाइव आई थ्री का ये कौन से जनरेशन का प्रोसेसर है। तो इस तरीके से जो है जनरेशन निकालते हैं। अब हम अल्फाबेट वाले की बात कर लेते हैं कि वो क्या है उसके अंदर। तो ये बहुत ही खास होता है, इसको भी समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले हम समझते हैं कि जो I nine twelve nine hundred K जो है, इसके अंदर के का क्या मतलब है। के का मतलब होता है अनलॉक प्रोसेसर। ये लॉक्ड नहीं है, ये अनलॉक किया हुआ है, यानी कि कुछ प्रोसेसर होते हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी बिल्कुल भी जो है वो लॉक कर दी जाती है, उससे ऊपर हम उसके फ्रीक्वेंसी को नहीं बढ़ा सकते। लेकिन ये अनलॉक प्रोसेसर होता है, इस ये लॉक किया हुआ नहीं है। इसकी जो भी फ्रीक्वेंसी होती है, जो बूस्ट फ्रीक्वेंसी होती है, इसके हम जो है इसके वोल्टेज को थोड़ा सा हम इंक्रीज करके हम इसको ओवरक्लॉक कर पाएंगे। जैसे कि ओवरक्लॉक का आपने नाम सुना होगा, ओवरक्लॉक कर सकते हैं। जितने भी प्रोसेसर को हम ओवरक्लॉक कर पाएंगे उसके ऊपर जो है लास्ट में के लिखा होगा। लेकिन ओवरक्लॉक हम जब भी कर पाएंगे जब आपका मदरबोर्ड भी सपोर्ट कर रहा होगा ओवरक्लॉक को, क्योंकि मदरबोर्ड को ही प्रोसेसर के वोल्टेज को हमें इंक्रीज करना होता है। तो मदरबोर्ड से जब इंक्रीज करेगा वोल्टेज तभी इसका वोल्टेज इंक्रीज होगा। तो ओवरक्लॉक करने वाला मदरबोर्ड भी होना चाहिए, यानी कि के सीरीज को सपोर्ट करने वाला मदरबोर्ड भी होना चाहिए, तभी हम के सीरीज का फायदा उठा पाएंगे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद लिखा हुआ है अगले पर आई फाइव ट्वेल्व फोर हंड्रेड F. F का क्या मतलब है? तो F का कोई वैसा फुल फॉर्म नहीं होता, लेकिन जितने भी इंटेल के प्रोसेसर हैं जिसके अंदर F लास्ट में लगा हुआ है, F सीरीज के जितने भी प्रोसेसर हैं उसके अंदर आई जी पी यू नहीं होता, यानी कि उसके अंदर कोई भी ग्राफिक नहीं होता। अगर आपको डिस्प्ले लाना है तो भी आपको कोई ना कोई, चाहे हल्का चाहे ज्यादा हैवी, आपको कोई ना कोई आपको डेडिकेटेड ग्राफिक लगाना पड़ेगा, तभी जाकर के उसके अंदर आपको डिस्प्ले दिखेगा, नहीं तो डिस्प्ले भी नहीं दिखेगा। तो जिन लोगों को गेमिंग डेस्कटॉप बिल्ड करना होता है तो वो लोग हमेशा F सीरीज बाय करते हैं, क्योंकि गेमिंग जब भी आप कोई भी डेस्कटॉप बाय करेंगे या असेंबल्ड करेंगे, बिल्ड करेंगे, तो उसके साथ सभी का एक उद्देश्य होता है कि एक डेडिकेटेड अच्छा ग्राफिक जो है हम उसके अंदर लगाएं। तो जब ग्राफिक लगाएंगे तो हम आई जी पी यू वाला प्रोसेसर को क्यों बाय करें, क्योंकि एक ही प्रोसेसर, एक ही नंबर का प्रोसेसर जो सिंपल है, यानी विदाउट F है, जिसके अंदर F लगा हुआ नहीं रहेगा, किसी भी अल्फाबेट्स वाले के अंदर अगर F छोड़ करके बाकी कोई सा भी है तो उसके अंदर आईजीपीयू है, यानी कि उसको डायरेक्ट अगर आप लगाते हैं उसके अंदर से आप डिस्प्ले देख पाएंगे, लेकिन F सीरीज वाले के अंदर आप डिस्प्ले नहीं देख पाएंगे। लेकिन वहीं पर सेम नंबर का एक विदाउट F है और एक, एक F के साथ में है, तो जो विदाउट F है उसका प्राइस थोड़ा सा ज्यादा होगा और जो F के साथ में है उसका प्राइस थोड़ा सा कम होगा, क्योंकि उसके अंदर आईजीपीयू है जिसकी वजह से उसका प्राइस बढ़ गया। जिसके अंदर आईजीपीयू निकाल लिया गया उसके अंदर से ग्राफिक, तो उसका प्राइस थोड़ा सा कम हो जाता है, क्योंकि आपको अलग से अब जो है डेडिकेटेड ग्राफिक यूज करना पड़ेगा। तो इसीलिए गेमिंग प्रोसेसर अगर आप बाय करना चाहते हैं, गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, तो आप F सीरीज का जो है प्रोसेसर बाय करेंगे तो आपको प्रोसेसर सस्ता पड़ेगा, जो कि वही पैसा लेकर के आप जो है उसके ग्राफिक के अंदर लगा दें, डेडिकेटेड ग्राफिक के अंदर लगा दें, तो आपको थोड़ा सा यहां पर कॉस्ट कटिंग हो जाएगी और सही कॉस्ट कटिंग होगी, बेहतर परफॉर्मेंस जो है यहां पर ये देखने को मिल जाएगा। उसके बाद जो है KF देखने को मिल जाता है, तो जिसके अंदर सिर्फ F रहता है उसके अंदर जो है आईजीपीयू नहीं होता, लेकिन सिंपल होता है। लेकिन KF अगर लग गया तो यानी कि वो F सीरीज है, उसके अंदर आईजीपीयू नहीं है, लेकिन वो अनलॉक प्रोसेसर है, उसका जो फ्रीक्वेंसी है उसको जो है आप बढ़ा सकते हैं, यानी कि उसको जो है ओवरक्लॉक कर सकते हैं। मदरबोर्ड अगर आपको सपोर्ट कर रहा है तो आप उसको ओवरक्लॉक भी कर पाएंगे और वो सस्ता भी है क्योंकि वो F सीरीज का प्रोसेसर है, उसके अंदर आईजीपीयू नहीं है। तो KF का ये मतलब होता है। उसके बाद जो आ जाता है वो है U series. U series processor ये लैपटॉप के अंदर आते हैं। लैपटॉप में ही आपने नाम सुना होगा, कई सारे प्रोसेसर उसके processor Number के बाद जो है U लगा होता है। ये जो है लैपटॉप सारे के सारे एनर्जी एफिशिएंट लैपटॉप जितने भी होते हैं उसके अंदर आते हैं, क्योंकि ये प्रोसेसर एनर्जी एफिशिएंट प्रोसेसर है, यानी कि ये बहुत ही कम टीडीपी के साथ में आता है और ये जो है बहुत ही कम करंट लेता है, कम करंट पर बेहतर परफॉर्मेंस देने के लिए बनाया हुआ है। तो चूंकि लैपटॉप से हमें जो है बहुत ही बेहतर बैकअप की भी जरूरत होती है, इसीलिए वहां पर यू सीरीज का प्रोसेसर लगाया जाता है ताकि हमको एक बेहतर जो है बैकअप भी मिल जाए परफॉर्मेंस के साथ में। तो अभी जितने सारे लैपटॉप आ रहे हैं स्लिम एंड ट्रिम आ रहे हैं, तो स्लिम बनाने के लिए जो है उसके अंदर आपको यू सीरीज का प्रोसेसर लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि यही एक प्रोसेसर है ऐसा है जो बहुत ही कम स्पेस लेता है, इसकी मोटाई बहुत ही कम है। उसके बाद जो है H सीरीज, H आता है, प्रोसेसर का जो भी नंबर है उसके बाद H लगा हुआ दिखेगा आप। ये जो है हमेशा गेमिंग लैपटॉप के अंदर आपको देखने को मिल सकता है। ये जो प्रोसेसर है ये हाई परफॉर्मेंस जो है गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए आता है। ये डिजाइन स्पेशल किया गया है गेमिंग लैपटॉप के लिए ताकि हाई परफॉर्मेंस इससे निकाला जा सके। तो जितने भी गेमिंग लैपटॉप है उसके अंदर हाई परफॉर्मेंस वाला अगर लैपटॉप आप बाय करेंगे तो उसके प्रोसेसर के बाद जो है H जो है आपको देखने को मिलेगा। तो आप नॉर्मली ये भी समझ सकते हैं कि जो भी गेमिंग लैपटॉप आप बाय करने जा रहे हैं उसके अंदर जो प्रोसेसर लगा हुआ है उसके लास्ट में अगर H लगा हुआ है तो आप ये मान करके चलें कि गेमिंग में ये बेहतर परफॉर्मेंस देने वाला है। उसके बाद जो है HS भी आता है।
HS जितने भी गेमिंग लैपटॉप स्लिम हैं, बहुत ही ज्यादा स्लिम, यानी कि हाई परफॉर्मेंस के साथ अगर स्लिम लैपटॉप बनाना है उसके अंदर HS सीरीज का प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा, जिसके अंदर हाई परफॉर्मेंस भी होगा और स्लिम लैपटॉप भी होगा, यानी स्लिम भी है साथ में और हाई परफॉर्मेंस के लिए भी बना हुआ है, तो उसके अंदर HS सीरीज आपको देखने को मिलेगा। तो ये थे सारे के सारे अल्फाबेट का मतलब जो कि आपके प्रोसेसर के क्वालिटी को दर्शाते हैं कि अंदर क्या है, क्या खास बात है उनके अंदर, उसको दर्शाते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा कि इसका हम जनरेशन कैसे निकालेंगे और अल्फाबेट्स का मतलब क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं, और अगर वीडियो छोटी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।